नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 11 अगस्त 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हमारे पास में आज चार आर्टिकल्स हैं। चार में ये जो दो आर्टिकल्स हैं ये तो रहेंगे, आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है और उसमें रेपो रेट को इनको वेरी नहीं किया गया, that means status को जो है वो मेंटेन कर दिया गया है। जानेंगे इसके क्या मायने हैं और क्या हमारे सामने अभी और चैलेंजेस हैं। एक हम समझेंगे इलेक्शन कमिश्नर के अपॉइंट, इलेक्शन कमिश्नर्स जो हैं उनके अपॉइंटमेंट को लेकर के एक अमेंडमेंट बिल इंट्रोड्यूस हुआ है, एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया है, उससे संबंधित प्रोविज़न कि क्या उसमें कमेटी रहेंगी, किस तरीके से काम होगा। और एक हम देखेंगे कि इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने पुराने जो लॉज हैं उनमें जो पीनल प्रोविजंस हैं पनिशमेंट से रिलेटेड, उनमें कुछ करेक्शंस इंट्रोड्यूस किए हैं, तो वो हम जानेंगे। तो आर्टिकल चार है, इश्यूज हमारे पास तीन हैं, देखते हैं इनको one by one. First article है एन एक्सटेंडेड पॉज। इस आर्टिकल में सीधी बात है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई अगस्त की, उस मीटिंग में रेपो रेट को कोई चेंज नहीं किया गया है, वो ही साढ़े छः परसेंट के ऊपर मेंटेन रखा गया है। और जब ये बात फाइनलाइज हुई तो छः जनों की ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसमें से पांच जनों ने कहा कि मेंटेन रखो, जो हम चल रहे हैं उसी लेवल को कंटिन्यू रखो। एक ने इस चीज़ को अग्री नहीं किया और वो डिसेंटिंग कैंडिडेट कौन है उनके बारे में यहाँ पर कुछ प्रोविज़न बताया नहीं कि मतलब उन्होंने क्या कहा। अब देखो, पहले जो अकोमोडेटिव स्टांस चल रही थी, देखो यहाँ पर हॉकिश और अकोमोडेटिव दो वर्ड्स आएंगे। अकोमोडेशन का मतलब हो गया कि आरबीआई के द्वारा इस तरीके से रेपो रेट या पॉलिसी रेट डिसाइड करना जिससे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन लें या मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ सके। लिक्विडिटी बढ़ेगी तो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो इकोनॉमी राइज करेगी। पर वहीं पर जब इन्फ्लेशन को टैकल करने की बात आती है, अब इन्फ्लेशन आपको पता है कि जब मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा होती है ना, लिक्विडिटी का मतलब जब रुपया ज़्यादा घूमता है, है ना, तो रुपी जब ज़्यादा घूमने लगता है तो लोगों के हाथ में पैसा घूमता है तो वो डिमांड करते हैं। अब सप्लाई तो बढ़ी नहीं पर डिमांड बढ़ गई तो महंगाई बढ़ जाएगी। इसका एक दूसरा एंगल और समझाता हूँ मैं आपको कि इन्फ्लेशन का मतलब एक्चुअल में होता है जो करेंसी है ना उसकी वैल्यू डाउन हो जाती है। इन्फ्लेशन का मतलब ये होता है कि जो मार्केट में आज के समय में एक रुपए में जो चीज़ मिल रही है वो चीज़ आपको हो सकता है आने वाले समय में दो रुपए में मिले। इसका मतलब चीज़ तो वही है बट आपने रुपए कितने दिए, दो। तो इस तरीके से रुपए की वैल्यू डाउन हुई कि नहीं। तो इन्फ्लेशन का मतलब एक तरीके से यही होता है, इसलिए हिंदी में इसको मुद्रास्फीति भी बोला जाता है। खैर मुद्दा यह है कि इन्फ्लेशन को टारगेट करके चलती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, और इसमें जो रेंज है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दी हुई है कि भाई आपको चार प्लस माइनस दो परसेंट के अंदर अंदर आपको इस रेंज में इन्फ्लेशन टैकल करनी है, जो कि मिनिमम दो परसेंट जा सकती है, मैक्सिमम छः परसेंट जा सकती है। कोशिश ये रहे कि चार परसेंट के आसपास रह जाए।
अब देखो अभी सिचुएशन थोड़ी सी स्टेबल नज़र आई तो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने डिसाइड किया कि जी हम एक बार स्टे लगाते हैं, स्टेटस को को मेंटेन करते हैं, पिछली बार जो पॉलिसी रेट है उसी को हम कंटिन्यू अभी करेंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ पर एक तो क्या है, महंगाई जो चल रही है, आपको पता है फूड इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा चल रही है, जबकि दूसरी तरफ कोर इन्फ्लेशन है ना वो थोड़ी डाउन हुई है। फूड इन्फ्लेशन और कोर इन्फ्लेशन क्या रिश्ता है इनका वो समझते हैं। देखो इन्फ्लेशन की अगर बात आए तो एक तो होती है हेडलाइन इन्फ्लेशन। हेडलाइन इन्फ्लेशन में जो वोलेटाइल कमोडिटीज़ है ना, जैसे फूड, फ्यूल, इनकी प्राइस बहुत जल्दी वेरी करती है, वो भी इंक्लूडेड होती हैं। और इस हेडलाइन इन्फ्लेशन में से अगर फूड एंड फ्यूल को आप माइनस कर दोगे तो कोर इन्फ्लेशन आ जाएगी। इसका मतलब ये फूड एंड फ्यूल के अलावा जो महंगाई है वो तो देखो मोर और लेस कंट्रोल में आ रही है, बट फूड इन्फ्लेशन अभी भी बढ़ी हुई है और इसके पीछे मेन कारण है सप्लाई साइड डिसरप्शन। तो देखो कोर इन्फ्लेशन का कंट्रोल में आना एक अच्छी सिग्नल की बात है, इसलिए आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने क्या डिसाइड किया, स्टेटस को मेंटेन रखने का डिसाइड किया कि हम इंटरेस्ट रेट अब ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे और बाकी आगे जो मीटिंग होगी उसमें हम और आगे देख लेंगे। अब देखो इन्फ्लेशन की अगर बात करें तो इन्फ्लेशन में बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं, जैसे कि अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की बात भी करें तो वहाँ पर भी सप्लाई साइड में इशू आता है तो उसका भी असर पड़ता है। इसके अलावा अगर एग्रीकल्चर वो अगर फेल होती है तो प्रॉब्लम आती है। तो ऐसे में अभी क्या है, आरबीआई ने एक तरीके से देखा है कि हाँ भाई अभी इन्फ्लेशन है जो फूड फूड सेक्टर में, वो बोले ठीक हो जाएगी तो आगे प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट एग्रीकल्चर वाले सेक्टर में अगर हम नज़र डालें तो अल नीनो इफेक्ट की वजह से मानसून है वो कहीं ना कहीं सितंबर और अभी देख लो अब बारिश कई दिनों से नहीं हो रही है। वो जो बारिश आई थी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को ज़बरदस्त वाली, उसके बाद में अब बारिश नहीं है, ऑलमोस्ट ग्यारह दिन, ग्यारह बारह दिन का टाइम निकल चुका है। तो कहने का मतलब ये है कि पानी की जो रेनफॉल जो है उसका अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन और इरेटिक बिहेवियर ऑफ मानसून और अल नीनो इफेक्ट अब की बार बता ही रहे हैं, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटीज़ या अनसर्टेनिटीज़ को बढ़ा रही हैं। फिर हम बात करें सप्लाई साइड की वजह से, अब सीधी बात है लोगों के हाथ में पैसा इतना नहीं है कि डिमांड बढ़ी है। अब की बार जो महंगाई है ना वो ज़्यादा किसकी वजह से बढ़ी है, सप्लाई साइड डिसरप्शन की वजह से। तो इस चीज़ को टैकल करने के लिए देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, जैसे यूनियन फूड मिनिस्ट्री के द्वारा ये अनाउंस भी किया जा चुका है कि वो लगभग 50 लाख मैट्रिक टन गेहूं मार्केट में उतारेंगे। इससे क्या होगा, जब मार्केट में गेहूं की सप्लाई अच्छी हो जाएगी तो गेहूं के भाव थोड़े से डाउन आ जाएंगे। ठीक है, तो ये ओपन मार्केट ऑपरेशन के अंडर आ जाता है कि आप सीधा मार्केट में मतलब एक तरीके से सप्लाई या डिमांड को टैकल करने की कोशिश करते हो। तो यहाँ पर ये गेहूँ जो है मार्केट में 50 मैट्रिक टन, ये जब आएगा तो गेहूँ की सप्लाई बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली प्राइस थोड़ी सी कंट्रोल में आ जाएगी। पर डर किस बात का है, एक तो मानसून अल नीनो बता ही दिया, और एक है क्रूड ऑयल प्राइसेस। ये अभी भी इंटरनेशनल मार्केट में बहुत हाई है, ठीक है। ये तो रशिया से हमें मिल रहा है डिस्काउंटेड रेट पे, तब काम चल रहा है। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें क्रूड ऑयल की प्राइसेस को भी ध्यान में रखना पड़ता है, क्योंकि क्रूड ऑयल का पूरा असर हमारे सप्लाई चेन पे पड़ता है, है ना। और महंगाई जब क्रूड ऑयल की बढ़ती है तो आपको पता है ट्रांसपोर्ट सेक्टर भी महंगा हो जाता है, तो फिर अपने आप ही कमोडिटीज़ भी महंगी हो जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा आरबीआई के द्वारा 2000 के नोट जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। आपको भी पता है ये चीज़ तो लीगल टेंडर नहीं है अब से। अब 2000 मतलब लीगल टेंडर नहीं होगा सितंबर के बाद में, शायद सितंबर इकतीस तीस सितंबर शायद लास्ट डेट है। अब 2000 के नोट को एब्जॉर्ब करने के लिए क्या किया गया है, इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो जो है वो 10% तक का डिक्लेयर कर दिया। अब देखो, आपने बेसिक्स पढ़े होंगे इकोनॉमिक्स के, जिसमें cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, ये कुछ ऐसे अमाउंट हैं या ऐसे रेशियोज हैं जिनको आरबीआई के द्वारा अनाउंस किया जाता है। और इनका टारगेट क्या होता है कि बैंकों के पास में इतना कैपिटल तो अवेलेबल हो कि कल को ना अगर अचानक से बैंकों के पास में सामने लाइन लग जाए और जिनका भी पैसा डिपॉजिटेड है वो एकदम से पैसे मांगने लग जाए तो बैंक एकदम से बैंकरप्ट साबित ना हो। मतलब वही कि जो पैसा निकालने के लिए इमरजेंसी वाली सिचुएशन आ गई कि पूरे जो इन्वेस्टर्स हैं या जो डिपॉजिटर्स हैं वो पैसे निकाल रहे हैं, तो बैंक ये ना कह दे कि भाई हमारे पास तो पैसा ही नहीं है, क्योंकि बैंक भी क्या करते हैं, खुद के पास थोड़ा ना पैसा रखते हैं। जो कोई भी उनके पास में डिपॉजिटेड अमाउंट होता है, ठीक है, या तो डिमांड डिपॉजिट होता है जैसे आपके सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट ही होता है, और एक होता है टाइम डिमांड, टाइम डिपॉजिट, जैसे आपके एफ डी, आर डी और ये ये सारा मिला करके जो पैसा आता है ना बैंकों के पास में, वो बैंक क्या करते हैं, लोन पे दे देते हैं, और लोन से कुछ पैसा खुद कमाते हैं और बाकी पैसा जो डिपॉजिटर्स हैं उनको इंटरेस्ट के तौर पर रिटर्न कर देते हैं। तो एक तरीके से बैंकिंग सिस्टम वो दलाली का काम है, ये कह सकते हो आप। तो इसमें क्या है कि 2000 के नोट की जो क्वांटिटी एब्जॉर्ब करनी है, है ना, पूरे इकोनॉमी से, इसके लिए क्या कह दिया कि जो बैंकिंग सिस्टम में जो बैंक्स ऑपरेट कर रहे हैं उनको कैश रिजर्व रेशियो जो है वो अपने टोटल जो मतलब नेट, टोटल नहीं नेट, नेट का मतलब जो लेन देन है उनका, उनका एवरेज नि, मतलब निकाल लो net, net time and demand, demand deposits है ना, उसका 10% उनको अपने पास में रिजर्व रखना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि कल को, अब सीधी बात है, लोग अगर 2000 रुपये का नोट बैंक में जमा करा रहे हैं तो नो डाउट उस बैंक को तो 2000 का नोट आरबीआई को पहुंचाना पड़ेगा, पर आपने अगर 2000 रुपये का नोट दिया है तो आपके अकाउंट में तो 2000 रुपये शो करने पड़ेंगे ना।
अब आप दो हज़ार रुपये के बदले में दूसरे दो हज़ार के नोट निकालोगे, दो हज़ार के नोट का मतलब पाँच पाँच सौ के सौ सौ के नोट निकालोगे आप, इसका मतलब निकालोगे तो दो हज़ार का अमाउंट ना। तो ऐसे में फिर बैंकों को कुछ ना कुछ सिक्योरिटी के लिए पैसा चाहिए कि नहीं, इसलिए इस तरीके के टेक्निक्स अपनाई जाती है, इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो। ठीक है, वैसे कैश रिजर्व रेशियो चार पाँच छः इस परसेंट में वेरी करता है, but incremental cash reserve ratio क्या होता है, जब मार्केट से लिक्विडिटी को एब्जॉर्ब किया जाता है ना, तो उस टाइम पर इस तरीके से ज़्यादा कैश रिजर्व रेशियो का अमाउंट बढ़ा दिया जाता है बैंक के द्वारा। अच्छा, एक चीज़, इसके लिए एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट होती है, ठीक है ना, तो इसमें ऐसा नहीं कि परमानेंट ही होती है, इसमें पर्टिकुलर टाइम पीरियड, जैसे डिमोनेटाइजेशन भी हुआ था ना, उस टाइम पर hundred percent cash incremental cash reserve ratio कर दिया था कि भाई जो भी आपके पास में अमाउंट आ रहा है, कौन सा, पाँच सौ और हज़ार के नोट के फॉर्म में, वो सारा का सारा आप आरबीआई को दोगे। इसी तरीके से यहाँ पर दो हज़ार के नोट के अमाउंट में जो भी पैसा आ रहा है वो सीधा आप आरबीआई को दोगे। इस तरीके से क्या है कि बैंकों को रेगुलेट किया जाता है आरबीआई के द्वारा, तो ये भी एक कदम उठाया गया है। फिर हम बात करें इकोनॉमी फ्रंट की, तो देखो इकोनॉमी के लिए तो ये देखा आरबीआई ने कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है ऑप्टिमिस्टिक ही अप्रोच रखी है कि इकोनॉमी ठीक ठाक परफॉर्म कर देगी। साढ़े छः परसेंट की जो growth rate previous monetary policy committee की मीटिंग में अनाउंस जो हुआ था, बोलो वही चीज़ अभी हम मेंटेन करके चल रहे हैं। बट यस, ग्लोबल इकोनॉमी में भी अनसर्टेनिटी बहुत चल रही है। दूसरे जो देशों के सेंट्रल बैंक्स हैं वो लगातार अपनी इन्फ्लेशन को टैकल करने के लिए हॉकिश स्टांस है वो अपना रहे हैं, वो इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। तो ऐसे में हमें इन चीज़ों पर भी ध्यान रखने की ज़रूरत है। साथ में जो फूड प्राइस है उसको कंट्रोल में लाने का मेन एक टारगेट होना चाहिए, क्योंकि अभी हमारे यहाँ पर महंगाई जो है वो ज़्यादा फूड सेक्टर में देखने को मिल रही है। अब देखते हैं आगे आने वाले क्वार्टर्स में क्या होती है। फिलहाल जो बात है वो हमने यहाँ पे देख ली। नेक्स्ट आर्टिकल है शोरिंग अप रेजिस्टेंस। आर्टिकल को लिखा है सौम्यकांति घोष जी ने। देखो इनका भी यहाँ पर वही है कंटेक्स्ट तो कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने स्टेटस को मेंटेन किया है। इसका मतलब इंडियन इकोनॉमी आज के समय जो एडवर्स सिचुएशन बनी हुई है ग्लोबल इकोनॉमी के सामने, उसमें कहीं ना कहीं सर्वाइव करती हुई दिखाई दे रही है। अब यहाँ पर हम देखते हैं ग्लोबल मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट क्या है। वन सेकेंड, एक तो ये कि एडवांस इकोनॉमीज के जो सेंट्रल बैंक्स हैं वो लगातार इंटरेस्ट रेट्स को राइज कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अमेरिका जैसे कंट्रीज़ में अभी भी इन्फ्लेशन दो परसेंट के लगभग लाने का टारगेट है, वो अभी भी दो परसेंट तक नहीं पहुंची है। ठीक है, तो एक तो हो गया ये कि सेंट्रल बैंक्स लगातार इंटरेस्ट रेट राइज कर रहे हैं अगर हम बात करें एडवांस इकोनॉमीज़ की, क्योंकि उनका सीधा असर हमारे यहाँ पर क्यों पड़ता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आता है वो उन सेंट्रल बैंक्स के द्वारा इशूड जो करेंसी होती है वही तो होती है। जैसे यूएसए का फेडरल रिजर्व है वो डॉलर इशू करता है, अब वो डॉलर ही तो हम फॉरेन एक्सचेंज के तौर पे इकट्ठा करके रखते हैं। जब हमें भी कोई ख़रीदारी करनी होती है इंटरनेशनल मार्केट में तो हम भी तो पेमेंट डॉलर में ही करते हैं। अब यूएसए के फेडरल रिजर्व ने अगर कोई इंटरेस्ट रेट राइज कर दी तो सीधी बात है मार्केट में डॉलर की कमी आएगी, डॉलर की कमी आएगी तो उसका असर फिर हमें भी तो देखना पड़ेगा ना।
ठीक है, और इसलिए फिर कहीं ना कहीं हमें भी इश्यूज आते हैं। अच्छा, फिर बात आ गई आपकी कि जॉब मार्केट है वो बहुत ज़्यादा क्राइसिस से गुजर रहा है। जैसे हमने प्रीवियस डिस्कशंस में कवर भी किया था कि जो ब्लू कॉलर जॉब्स हैं उसमें बहुत सारे वेरिएशंस आ रहे हैं, क्योंकि एक तो new technology disruption, artificial intelligence, robotics, ये सारी चीज़ें क्या कर रही हैं कि कहीं ना कहीं बेरोजगारी को बढ़ावा देने वाले काम कर रही हैं। और वहीं पर वहीं पर आप देखोगे कि बड़ी बड़ी कंपनियों को ये जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो इस तरीके से रेगुलेट कर रहे हैं कि वो चाइना से अपना इन्वेस्टमेंट निकाल करके लेकर के चले जाएं फिर से यूएसए में, या फिर चाइना में नया इन्वेस्टमेंट ना करें, या फिर लाइक माइंडेड कंट्रीज़ में जा करके इन्वेस्ट करें, चाइना प्लस वन पॉलिसी जिसको बोल रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, डिसरप्शन आ रहा है ग्लोबल इकोनॉमी में। साथ साथ में अमेरिका जैसी कंट्रीज़ की फिस्कल पॉलिसी है वो डगमगाई हुई है। वहाँ पर यूएसए के यूएसए की गवर्नमेंट के पास में बजट आने से पहले खर्चा चलाने के लिए पैसा की पैसे की शॉर्टेज हो रही है। तो ऐसे में जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन डिमांड करता है पैसे की, तो उसकी वजह से क्या हो गया कि यूएसए की जो रेटिंग है ना, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है फिच रेटिंग, उसके द्वारा क्या कह दिया कि यूएसए की इकोनॉमी की रेटिंग ट्रिपल ए से घट के डबल ए प्लस हो गई है और ये आने वाले तीन साल तक मेंटेन रहेगी। कहने का मतलब बड़ी बड़ी इकोनॉमीज हैं वो क्राइसिस में है। चाइना यूएस के बीच में लड़ाई लगातार बढ़ती चली जा रही है, मेनली टेक्नोलॉजिकल फ्रंट में। अभी यूएसए ने अपनी तरफ से स्क्रीनिंग मेजर्स इशू किए हैं। अभी स्क्रीनिंग मेजर्स में क्या है कि semiconductor, quantum computing, artificial intelligence, इनमें काम करने वाली जो भी अमेरिकन कंपनीज है ना, अब वो चाइना में इन्वेस्ट नहीं करेंगी, और करेंगी भी तो पहले यूएसए उनको स्क्रीन करेगा। कहने का मतलब यूएस अब चाइना के, एक कहते हैं ना कि चाइना की नब्ज काटने के ऊपर लगा हुआ है पूरा का पूरा। इस वजह से चाइनीज इकोनॉमी बहुत ज़्यादा क्राइसिस में है। अच्छा, ये चीज़ केवल यूएसए ही नहीं कर रहा है, नेदरलैंड्स है, नेदरलैंड्स की एक कंपनी है एएसएमएल, वो भी देखो एडवांस चिप मैन्युफैक्चरिंग में बहुत आगे एडवांस कंपनी है। जापान मैन्युफैक्चरिंग, जापान भी चिप मैन्युफैक्चरिंग में आ गया है, तो वो भी इसी तरीके के कदम उठा रहा है और यूएसए को सपोर्ट करता है। अब इसकी वजह से चाइना हो रहा है परेशान। चाइना का एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट डामाडोल मतलब डगमगा चुका है, चाइनीज इकोनॉमी स्ट्रेस में है। साथ में वहाँ पर प्रॉपर्टी डेवलपर्स की अगर बात करें तो उनमें एक कंपनी का नाम है कंट्री गार्डन, और इसके पहले एक कंपनी और थी एवर ग्रैंडे। एवर ग्रैंडे में भी इसी तरीके से क्राइसिस आए थे कि डॉलर्स आने बंद हो गए थे, और इन्होंने क्या किया है चाइनीज कंपनीज ने, ये डॉलर में बॉन्ड इशू करके लोगों से उधार तो ले लिए पैसे, पैसा लगा करके बड़ी बड़ी बिल्डिंगें भी बना दी। अब उन बिल्डिंगों की पोजीशन तो हो नहीं पा रही है, पोजीशन कैसे नहीं हो पा रही है, लोग खरीद ही नहीं पा रहे हैं वहाँ पे।
खरीदेंगे कैसे जब जो रोजगार होगा, लगातार उनकी इनकम होगी। अब वो लगातार इनकम नहीं बैठने की वजह से वहाँ के लोग मजबूरन नो वहाँ खरीद नहीं पा रहे मकान, मकान नहीं खरीदेंगे तो सीधी बात है कंट्री गार्डन और ये जो एवरग्रैंडे जैसी रियल एस्टेट में काम करने वाली कंपनियां हैं, इनको पैसा नहीं मिलेगा। जब ये कमा नहीं पाएंगी, जो पैसा इन्होंने उधार लेके इन्वेस्ट किया था ये वो इन्वेस्टर को रिटर्न कर पाएंगे? नो। ऐसे क्राइसिस आ रहे हैं वहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से। तो चाइना की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा डालमडोल है और इसका असर फिर कहीं ना कहीं पूरी दुनिया में भी देखने को मिलेगा। फिर आगे राइटर बोल रहे हैं कि ऐसी परिस्थितियों में ऐसी परिस्थितियों में आरबीआई ने पॉलिसी रेपो रेट चेंज बिल्कुल भी नहीं की है। और आप देखोगे कि ये शो करता है कि इंडियन इकोनॉमी कहीं ना कहीं ग्लोबल इकोनॉमी में जो एडवर्स सिचुएशन बनी हुई है उसको रेजिस्टेंट करती हुई दिखाई दे रही है। साथ में हमारी जो इकोनॉमी की ग्रोथ रेट है वो भी मोर मोर और लेस आरबीआई ने साढ़े छः परसेंट मेंटेन रखी है कि इंडियन इकोनॉमिक ग्रोथ रेट वो की वो रहेगी जो पिछली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने बोली गई थी। तो ये चीज़ें शो कर रही हैं इंडिया की इकोनॉमी की रोबस्टनेस के बारे में। फिर आगे बताया जा रहा है कि जो बैंकों को ये बोला गया ना कि हाँ भाई आप दो हज़ार रुपये के नोट्स हैं वो इकट्ठे करो, तो मई 19 से लेकर के जुलाई 28, जा चुका जुलाई 28, ये पीरियड था ना, इसमें आरबीआई के द्वारा इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो जो है वो 10% कर दिया गया, जो मैंने आपको प्रीवियस बता दिया। वो क्या होता है कि जो भी बैंकों के पास में net demand and time liability है, लाइबिलिटी का मतलब जो भी लोगों ने पैसा डिपॉजिट कर रखा है जो कि बैंक को एक समय पे रिटर्न करना पड़ेगा। अब डिमांड में तो कौन आता है, करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट मैंने आपको बताया था, और टाइम में आर डी एफ डी ए सारी आ जाती हैं। तो इनका नेट अगर निकाल दिया जाए ना, नेट का मतलब पूरा कंप्लीट आप जो भी आपके पास आ रहा है जो आपको देना है उसका एवरेज निकालो, मतलब एक कंप्लीट कैलकुलेशन निकाल लो, तो आप उसमें देखोगे कि उसका 10% बैंकों को एक तरीके से इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो के तौर पे रखा रखने के लिए बोला गया। पर यह टाइम पीरियड फिक्स था, ठीक है, उन्नीस जुलाई से अट्ठाईस, उन्नीस मई से अट्ठाईस जुलाई के बीच में। अब ये थोड़ा रिलैक्स कर दिया गया है। अच्छा, ये इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो क्यों डिक्लेयर किया जाता है, ये मैंने आपको बता भी दिया है कि जब मार्केट में लिक्विडिटी ज़्यादा हो या फिर कई बार ऐसी सिचुएशन बनती है जब पैसा इकट्ठा करने की नौबत आती है, ठीक है ना, तो ऐसे पर मतलब ये कि लिक्विडिटी मार्केट में बहुत है दो हज़ार रुपये के नोट की, वो एकदम से अब बैंकों में रश करेंगे क्योंकि आरबीआई ने बोल दिया कि भाई अब दो हज़ार रुपये का नोट भी लीगल टेंडर नहीं रहेगा आने वाले समय में, तो लोग फिर क्या करेंगे, बैंकों में पैसा डिपॉजिट करेंगे। तो बैंक उन पैसे को अपने पास में ना रखे, इसलिए आरबीआई क्या कहता है कि भाई अब इंक्रीमेंटल कैश रिजर्व रेशियो जो है वो बढ़ा दिया गया है और उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो भी net demand and time liabilities हैं उसका दस परसेंट निकालो और वो हमें देते चले जाओ। इससे क्या होगा कि बैंकों के पास में जब पैसा ज़्यादा नहीं होगा ना, तो इससे आरबीआई को इन्फ्लेशन टैकल करने में प्रॉब्लम नहीं आती। नहीं तो क्या होता है, बैंकों के पास में अगर पैसा ज़्यादा रुक गया तो बैंक तो अपने पास तो रखेंगे नहीं, वो लोन देंगे, लोन देंगे तो मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ेगी, तो इन्फ्लेशन बढ़ने के चांसेस बन जाते हैं।
ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। फिर आगे बताया जा रहा है राइटर के द्वारा कि आरबीआई की जो मीटिंग हुई है मॉनेटरी पॉलिसी की, तो इसमें बताया गया है कि जून 2019 से आरबीआई बहुत सारे रिस्क ओरिएंटेड फ्रेमवर्क्स डिक्लेयर कर रहा है। इसका मतलब ये कि आरबीआई, आपको पता है कि repo rate, reverse repo rate ये फाइनल होता है ना, तो इनका असर सीधा का सीधा बोरोवर पे पड़ता है, क्योंकि इनका मेन टारगेट है क्या है, मॉनेटरी पॉलिसी कर क्या रही है, मनी को लिक्विड, मनी लिक्विडिटी को तो मैनेज करने का काम हो गया ना मॉनेटरी पॉलिसी का। ठीक है, सप्लाई साइड में तो कुछ कर नहीं सकती, देखो जब भी महंगाई बढ़ती है monetary policy committee demand side को तो रेगुलेट कर ही सकती है। अब आपको पता है कि घर लेने का एक ट्रेंड चल रहा है, घर लेते हैं लोग, ठीक है, अब लोन लेते हो फिर बैंकों से, अब वो लोन लेने का जो तरीका है वो कहीं ना कहीं हमारा फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे डिपेंडेंट होता है। अब एक तो होती है फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट, एक होती है फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट। फिक्स्ड का मतलब क्या हो गया कि हाँ जी, आज के समय पे जो कोई भी रेपो रेट चल रही है उसके अकॉर्डिंग आप इंटरेस्ट रेट पे करने के लिए तैयार हो, जो भी आप लोन ले रहे हो। अब आगे फिर आरबीआई कितनी बार रेपो रेट को चेंज करे। रेपो रेट बेसिकली क्या होती है कि आरबीआई से जो बैंक उधार लेते हैं ना, उस उधार लिए हुए पैसे पे आरबीआई जो ब्याज लेता है जिस इंटरेस्ट रेट पे, उसी को रेपो रेट बोल देते हैं। और रिवर्स रेपो रेट रिवर्स हो गया, इसका मतलब बैंकों से जब आरबीआई पैसा लेता है तो आरबीआई बैंकों को कुछ रिटर्न में देता है ब्याज के तौर पे, उसको रिवर्स रेपो रेट बोलते हैं, जिस रेट पे ये काम होता है। तो रेपो रेट जो है उसमें क्या हो गया, बैंक आरबीआई से उधार लेते हैं पैसा। अब आरबीआई ने अगर रेपो रेट बढ़ा दी तो बैंक जल्दी से पैसा उधार लेंगे नहीं, लेंगे भी तो इंटरेस्ट रेट बढ़ा के लेंगे। और आरबीआई से उधार लेने में बैंकों को अगर ज़्यादा ब्याज देना पड़ रहा है तो वो बोरोवर को भी अगर उधार देंगे तो बोरोवर से भी उधार वो ज़्यादा लेंगे। ठीक है, हमारे जैसे जो कस्टमर्स हैं वो बैंकों में जाएंगे तो हम भी तो लोन लेंगे तो हमें भी तो ब्याज ज़्यादा देना पड़ेगा। तो ऐसे में क्या होता है कि कई बार लफड़े आ जाते हैं कि आरबीआई ने तो रेपो रेट को चेंज कर दिया, आरबीआई ने तो रेपो रेट को चेंज कर दिया। अब आरबीआई जब रेपो रेट बढ़ाता है ना, तब तो ये बैंक बड़े स्मार्ट होते हैं, वो क्या करते हैं, जल्दी से इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देते हैं। ठीक है, और जब आरबीआई रेपो रेट रिड्यूस करता है ना, इसका मतलब बैंकों को भी इंटरेस्ट रेट रिड्यूस करनी चाहिए, पर बैंक इंटरेस्ट रेट रिड्यूस नहीं करते हैं, वो ये सोचते हैं कि कुछ रुपया और कमा लो। तो ये जो मॉनेटरी पॉलिसी का जो डिसीजन है, इसका इफेक्ट मार्केट में नहीं देखने को मिलता। तो ऐसे में क्या होता है कि आरबीआई के द्वारा कुछ रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए गए। उन रिफॉर्म्स में अगर हम बात करें तो आप देखोगे कि पहले जो इन, मतलब एक तरीके से ये रेट्स डिसाइड होती थी वो होती थी आईबीएलआर के बेसिस पे। आईबीएलआर की मतलब होती आईबीएलआर, इसका मतलब ये होता है internal benchmark lending rate, lending rate, internal benchmark lending rate IBLR.
इसमें क्या होता है कि इंटरनली सारी चीज़ें होती थी तो ट्रांसपेरेंसी का कोई मुद्दा नहीं रहता था कि हाँ भाई आरबीआई ने इंटरेस्ट रेट चेंज कर दिया तो बैंक भी अब इंटरेस्ट रेट चेंज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि सारा का सारा हिडन था। पर अब क्या कर दिया है आरबीआई ने, आरबीआई ने जून 2019 के बाद में क्या कह दिया कि भाई आईबीएलआर से काम नहीं चलेगा, अब ईबीएलआर पे काम चलेगा। ईबीएलआर का मतलब क्या हो गया, एक्सटर्नल बेंचमार्क लेंडिंग रेट। इसका मतलब कि आरबीआई जब कभी भी रेपो रेट या कोई भी चेंजेस लेकर के आ रहा है इंटरेस्ट रेट में, वो क्विकली ट्रांजिशन में हो जाएगी और जो भी कस्टमर्स हैं उनके ऊपर सीधा उसका असर देखने को मिलेगा। कहने का मतलब ये कि बैंकिंग के प्रोडक्ट्स को आरबीआई के द्वारा रेलेवेंट बनाया जा रहा है कि भाई कैसे भी करके कस्टमर तक उसका असर सीधा देखने को मिले। अगर रेपो रेट बढ़ रही है तो कस्टमर ब्याज ज़्यादा दे, रेपो रेट घट रही है तो कस्टमर उसका बेनिफिट उठा सके, उसको ब्याज कम लगेगा। इस तरीके की इंटरेस्ट रेट जो होती है वो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट होती है, ठीक है ना। तो इसी चीज़ को प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है आरबीआई के द्वारा ईबीएलआर को, ठीक है जी। और साथ में ये भी कहा गया है आरबीआई के द्वारा कि जो लेंडर है, दैट मीन्स बैंक, एनबीएफसीज, ये कंपनियां होती है ना, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो इंफ्रास्ट्रक्चर को इनको लोन देती है, तो उनको ये कहा गया है कि आप बोरोवर के साथ में ईएमआई और जो भी उसका टेन्योर है लोन का उसको आप सेटल करो, है ना। अगर कोई मान लो कि किसी को लगे कि भाई इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो रही है, कोई बात नहीं, आप अपना पैसा, अपना जो लोन लिया है लोन रिटर्न कर दो, और आपको लगे कि नहीं मेरी ईएमआई थोड़ी रिड्यूस कर दो, तो वो कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हो गया कि आरबीआई कस्टमर फ्रेंडली या सेंट्रल सेंट्रिसिटी को ध्यान में रखते हुए काम कर रहा है। इसके अलावा आरबीआई के द्वारा यूपीआई में एक सिस्टम तैयार किया गया है, कॉन्वर्सेशनल पेमेंट। इसका मतलब हो गया बातचीत करते करते पेमेंट करना। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सिस्टम होगा। जब भी आप किसी को पेमेंट करते हो यूपीआई बेस्ड, तो वहाँ पर आप आराम से पहले कम्युनिकेट करोगे कि हाँ जी, आप जैसे ही आपने अकाउंट नंबर और ये डिटेल डाली तो आपके सामने इन्फॉर्मेशन आ जाएगी कि हाँ जी, आप जिसको पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हो वो उसका नाम ये है और उसका अकाउंट नंबर के लास्ट डिजिट ये है और उसका बैंक ये है। तो आप फिर उसके बाद आगे ट्रांसफ़र करोगे तो वो पैसा सिक्योरली ट्रांसफ़र हो पाएगा। तो इस चीज़ को आरबीआई ऑलरेडी सजेशन दे चुका है और इस चीज़ को प्रमोशन और अच्छे से मिल रहा है, जिससे बातचीत करके आप कॉन्फिडेंट हो सको और पैसा ट्रांसफ़र हो सके। इसके अलावा ऑफलाइन पेमेंट्स, अब आपको पता है इंटरनेट पेनिट्रेशन है पर उतनी नहीं है हमारे यहाँ पे, तो इस चीज़ को प्रमोट करके यूपीआई लाइट करके प्रोग्राम, ठीक है, इस एप्लीकेशन के थ्रू आप क्या कर सकते हो, नियर फील्ड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हो और आराम से अपना पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट के लिए इसमें लिमिट पहले दो सौ रुपये थी मिनिमम, अब इसको बढ़ा करके पाँच सौ रुपये कर दी है। इसमें नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड और यूपीआई लाइट जैसे प्लेटफॉर्म्स हैं उन पे ये काम होगा। इसका मतलब अगर आपके फ़ोन में यूपीआई लाइट इंस्टॉल्ड है और आपके पास में इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है तो उस केस में आप आराम से पेमेंट कर पाओगे, बट पेमेंट अमाउंट जो है वो कम से कम पाँच सौ रुपये का होना चाहिए। इसके अलावा आरबीआई के द्वारा एक प्रपोजल और दिया गया है डिजिटल पब्लिक टैग प्लेटफॉर्म की, जिसमें वो किसान क्रेडिट कार्ड के तरीके से सिस्टम पे काम करना चाहते हैं। कैसे? देखो, किसान क्रेडिट कार्ड क्या होता है, जो फार्मर्स होते हैं उनकी ज़मीन के कागजात लगते हैं और उनको क्रेडिट कार्ड मिलता है, जिससे कि वो अपनी खेती से और अपने परिवार की ज़रूरतों से संबंधित जो भी खर्चा करना चाहते हैं तो वो आराम से उधार ले सकते हैं और टाइम पे रिटर्न कर देते हैं। तो यही चीज़ प्रमोट करने के लिए डिजिटल पब्लिक प्लेटफॉर्म जो है आरबीआई के द्वारा प्रपोज किया गया है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर जो फाइनेंशियल कंपनीज हैं वो और जो बोरोवर्स हैं वो इंटरेक्ट कर पाएंगे और बोरोवर्स को जो ठीक लगेगा उस फाइनेंशियल कंपनी से वो लोन ले पाएंगे। इससे क्या होगा कि काम बड़े आसान हो पाएंगे और कस्टमर डिमांड है वो बन पाएगी और काम अटकेंगे नहीं, इकोनॉमी में एक्टिविटीज़ बनेगी, तो इसका बेनिफिट ओवरऑल हमें मिलेगा ही। तो इस तरीके के प्लेटफॉर्म को भी आरबीआई जो है प्रमोट कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर के ये कुछ आरबीआई ने अपनी बातों में ये कहा भी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने क्या डिसाइड किया वो हमने देख ही लिया। आगे चलते हैं, अगला आर्टिकल है द इलेक्शन कमीशंस गार्डरेल्स। आर्टिकल को लिखा है एस वाई कुरैशी जी ने। देखो, सुप्रीम कोर्ट में मार्च में एक केस जाता है, उसमें ये था कि सुप्रीम ये जो इलेक्शन कमिश्नर्स है ना, बोलो उनकी अपॉइंटमेंट में केवल गवर्नमेंट की चलती है और वहाँ पर वो ज़्यादातर उन्हीं लोगों को अपॉइंट करते हैं जो लोग जो लोग कहीं ना कहीं आप देखोगे कि जो लोग ज़्यादातर सपोर्ट किसका करेंगे, गवर्नमेंट की फेवर की, मतलब यस कहने वाले जो लोग हैं ना, यस मैन, बोलो उन्हीं को गवर्नमेंट वहाँ पे अपॉइंट करती है। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने उस मार्च के केस में वर्डिक्ट दिया कि बोले कॉलेजियम सिस्टम होना चाहिए। कॉलेजियम सिस्टम का मतलब हो गया कि एक कमेटी बने और वो कमेटी इलेक्शन कमिश्नर्स का अपॉइंटमेंट करे, चाहे वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो या फिर नॉर्मल इलेक्शन कमिश्नर जो होते हैं, अदर इलेक्शन कमिश्नर हो उनके लिए। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने तो ये कहा था कि वो कमेटी होगी, उसमें प्राइम मिनिस्टर होंगे, एक लीडर ऑफ ऑपोजिशन हो जाएंगे, प्लस एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ये तीनों जने मिलकर के और फिर डिसाइड करें कि हाँ भाई किसको चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाना है और किसको इलेक्शन कमिश्नर के तौर पे अपॉइंट करना है। तो आरबीआई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तो ये बात कही गई थी, ठीक है, और ये बात बोली गई थी मार्च 2023 में, जब जस्टिस हुआ करती, चीफ जस्टिस थे justice J M Joseph, K M Joseph, ठीक है, उन्होंने उनके द्वारा फाइव जजेस कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को हेड किया गया था, उसमें ये बात उन्होंने कही थी। ओके, तो इसमें यहाँ पर रोल किसका बताया, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का। बोले इससे क्या होगा कि बोले इलेक्शन कमिश्नर्स जब इस तरीके से एक बॉडी जिसमें जुडिशरी का पार्टिसिपेशन है उसके द्वारा अगर अपॉइंट होगा ना, तो बोला वहां पर पार्टीशनशिप का जो इशू रहता है कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को फेवर करने वाले इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हो गए, तो वो मुद्दा कहीं ना कहीं सॉर्टेड हो जाएगा। अब ये बात तो हो गई मार्च 2023 की, पर अभी राज्यसभा में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया जिसका नाम है chief election commissioner and other election commissioners appointments condition of service term of office bill. ये राज्यसभा में इंट्रोड्यूस हुआ है, ठीक है। अब इस बिल में और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो सजेस्टेड रिकमेंडेशन थी या सजेशन जो दिया था, इसमें एक डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है वो हम सीधा बात करेंगे। बिल में क्या सुप्रीम कोर्ट ने तो क्या बोला, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी उस अपॉइंटिंग कमेटी में होंगे, पर यहां पर क्या बोला गया है गवर्नमेंट के द्वारा कि जी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं, यहां पर प्राइम मिनिस्टर होंगे प्लस लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे प्लस एक कैबिनेट मिनिस्टर होंगे जो कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नॉमिनेटेड होंगे। तो इस तरीके से दो मेंबर तो हो गए सेंट्रल गवर्नमेंट के और एक मेंबर हो गए लीडर ऑफ ऑपोजिशन के, और ये मिलकर के डिसाइड कर लेंगे कि भाई कौन चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर इलेक्शन कमिश्नर के तौर पे अपॉइंट हो रहा है। तो ऐसे में सवाल ये आया कि ये जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो recommendation, chief justice of India की जो बात बोली गई थी कि इनका भी रोल होना चाहिए, तो इस बात को लेकर के यहां पर सीधा एक आर्ग्यूमेंट दिया गया कि ये मान लेना कि पार्लियामेंट एग्जीक्यूटिव्स हैं, अगर वो कोई डिसीजन लेता है, एग्जीक्यूटिव मतलब गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट कोई एक ऐसा डिसीजन नहीं ले सकती जो फिर फ्री मतलब किसी भी प्रेशर के मतलब है कहो कि जो कोई भी ऐसा अपॉइंटमेंट नहीं कर सकती। ये मान लेना कि एग्जीक्यूटिव प्रॉपर डिसीजन नहीं ले सकते हैं इलेक्शन कमिश्नर्स के अपॉइंटमेंट को लेकर के, तो बोले ये मान लेना गलत बात है, ठीक है। जुडिशरी का यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट कोई जरूरी नहीं है। हाँ ये बात ठीक है कि अगर ऑनेस्ट सिलेक्शन करना है किसका, इलेक्शन कमिश्नर्स का, ठीक है, तो उस केस में आप लीडर ऑफ ऑपोजिशन को वहां पर अपना रोल दे सकते हो। अच्छा, एक चीज यहां पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वाली बात क्लियर हो गई। दूसरी बात क्या है, एक बड़ी चीज जिसको वेलकम कर रहे हैं राइटर कि ये तो हो गई सिलेक्शन कमेटी तीन मेंबर्स की, ये कॉलेजियम हो गए एक तरीके से, पर इसके अलावा इस बिल में जो प्रोविजन है वो ये कि एक सर्च कमेटी भी बनाई जाएगी जिसको हेड करेंगे कैबिनेट सेक्रेटरी। अब कैबिनेट सेक्रेटरी की लीडरशिप में ये जो सर्च कमेटी काम करेगी इसमें दो और मेंबर होंगे जो कि सेक्रेटरी रैंक के ऊपर के होंगे, नीचे के नहीं होंगे, या तो सेक्रेटरी या उससे ज्यादा हाई रैंक के। तो ऐसे में तीन मेंबर्स की सर्च कमेटी होगी और उस सर्च कमेटी के द्वारा एक पांच जनों का नाम रिकमेंड करते हुए एक पैनल दिया जाएगा।
इसका मतलब ये हुआ कि एक सर्च कमेटी हो गई और एक सेलेक्ट कमेटी हो गई, दो हो गई। सर्च कमेटी का काम पांच जनों के नाम रिकमेंड करना है, ठीक है। अब वो पांच जने कौन होंगे? जिनके पास में इलेक्शन से रिलेटेड अच्छा खासा नॉलेज है, जिनके पास एक्सपीरियंस है इलेक्शन से रिलेटेड, जिनका जिनकी इंटीग्रिटी है, that means जिनके केस खिलाफ कोई केस वेस नहीं चला है, जिन्होंने अभी तक कोई भी काम किया है वो अच्छे से किया है, कहीं पर उनके खिलाफ कोई केस कार्रवाई कहीं पर ड्यू नहीं है, वो सारी चीज़ें देखते हुए तो पांच जनों के जो नाम जाएंगे ना, उन पांच नामों में से ही वो सेलेक्ट कमेटी जो होगी वो अपॉइंट करेगी इलेक्शन कमिश्नर्स को, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि यहां पर कहीं ना कहीं ये चीज बोला बड़ी अच्छी की जा रही है, ठीक है। इसके आगे बताया जा रहा है कि मार्च में जो वर्डिक्ट था उसमें यही पॉइंट था मेन, तो जो मैंने आपको बताया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वहां पर सेलेक्ट कमेटी के मेंबर होंगे, बट बिल में क्या कर दिया गया है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं, वहां पर पीएम, ठीक है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन प्लस एक कैबिनेट मिनिस्टर होंगे जो कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा नॉमिनेटेड होंगे। तो इस तरीके से तीन मेंबर मिलकर के डिसाइड कर लेंगे, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोल दी गई है राइटर के द्वारा। इसमें मेन टारगेट है वो कमीशन की न्यूट्रलिटी और इंडिपेंडेंस को मेंटेन करना। Neutrality in terms of political sense कि हाँ भाई रूलिंग पार्टी को फेवर ही ना करे, क्योंकि ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना आप जब भी आप इंडियन पॉलिटिक्स के बारे में स्टडी करोगे, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में, जब कभी भी सेंट्रल गवर्नमेंट एक स्ट्रॉन्ग पार्टी की बनती है ना, जिसके पास में लोकसभा मेजोरिटी है, तब जनरली इंस्टीट्यूशंस आपको थोड़े से कमज़ोर दिखाई देंगे। और जब सेंट्रल गवर्नमेंट वीक होती है, कोalition गवर्नमेंट होती है, उस टाइम पर इंस्टीट्यूशंस जो है ना, जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैट्यूटरी इंस्टीट्यूशन, वो थोड़े से स्ट्रॉन्गर इमर्ज होते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि वहां पर गवर्नमेंट है ना वो कहीं ना कहीं अपनी लाज बचाने में लगी रहती है। जैसे अटल जी की सरकार देख लो, मनमोहन सिंह जी की सरकार देख लो, और उसके पहले भी सरकारें देख लो, तो ये तो नॉर्मल पार्ट है, ठीक है। पर पॉइंट क्या है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की क्रेडिबिलिटी इरोड नहीं होनी चाहिए। कारण क्या है कि अभी इंटरनेशनली एक गैलप वर्ल्ड पोल है, उसके द्वारा ये बताया गया है कि जहां जहां पर भी इलेक्शंस कंडक्ट होते हैं उनमें कॉन्फिडेंस जो है इलेक्शन कमीशंस में वो बहुत हद तक इरोड हो चुका है। बोला वोटर्स में केवल 50% वोटर्स हैं वो इलेक्शन सिस्टम पे विश्वास रखते हैं, बाकी 50% विश्वास ही नहीं रखते, वो ये सोचते हैं कि फर्जीवाड़ा होता है वही इलेक्शंस में। तो ये कहीं ना कहीं एक इरोजन है डेमोक्रेटिक सिस्टम का। यूएसए में तो और भी बुरा हाल है। यूएसए में 2019 में जो इलेक्शंस हुए थे उनमें 40% वोटर्स ही ऐसे थे जो ये सोच रहे थे कि हाँ जी यूएसए का इलेक्शन सिस्टम बहुत बढ़िया काम कर रहा है। इंडिया के लिए वी डैम इंस्टीट्यूट ने ये चीज़ हाईलाइट की है कि इंडिया में भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उसकी ऑटोनॉमी डिक्लाइन हो रही है टाइम के साथ साथ में। तो कहने का मतलब ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ऑटोनॉमी मेंटेन होनी चाहिए। तो इस चीज़ को मेंटेन रखने के लिए ये कॉलेजियम का जो बात है वो कर दी, जिसमें एक तो सेलेक्ट कमेटी होगी, सेलेक्ट कमेटी पांच नाम सजेस्ट करेगी, उन पांच नामों में से सॉरी एक सॉरी सेलेक्ट कमेटी नहीं होगी, वन सेकेंड, हम्म अब बड़ा बोलते बोलते गड़बड़ हो जाती है। एक सर्च कमेटी होगी जिसको लीड करेंगे कैबिनेट सेक्रेटरी। पांच नाम सजेस्ट किए जाएंगे सर्च कमेटी के द्वारा, वो नाम जाएंगे सेलेक्ट कमेटी के पास में। सेलेक्ट कमेटी को हेड करेंगे पीएम, बाकी दो मेंबर और एक और जिनमें एक तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे और एक हो जाएंगे आपके कैबिनेट मिनिस्टर, कोई भी एक जिनको प्राइम मिनिस्टर अपनी तरफ से नॉमिनेट करेंगे, और वो लोग फिर बाद में नाम डिसाइड कर लेंगे कि हाँ जी उन पांच में से किसको अपॉइंट करना है। ठीक है जी। अब पॉइंट ये है कि इस तरीके के कॉलेजियम सिस्टम तो सीबीआई डायरेक्टर्स के अपॉइंटमेंट में भी किए जाते हैं, तो क्या सीबीआई डायरेक्टर्स के ऊपर एलिगेशन नहीं लगते कि हाँ भाई ये तो रूलिंग पार्टी को फेवर करने वाले हैं? तो इन एलिगेशन से आप कैसे बचा पाओगे? दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट ने तो ये बोल दिया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को इंक्लूड करो सेलेक्ट कमेटी में या कॉलेजियम में, ठीक है। तो यहाँ पर राइटर ये बोल रहे हैं कि एक सवाल ये भी उठता है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को क्यों यहाँ पर गवर्नमेंट ने इंक्लूड नहीं किया? बोला ना कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने तो इंडिया का नाम तो रिकमेंड किया सुप्रीम कोर्ट ने, पर सुप्रीम कोर्ट की बात को साइड करते हुए किसको लेने की बात हो गई, cabinet member, cabinet union cabinet member की। तो आप देखोगे कि ये क्यों किया गया, इसके पीछे लॉजिक क्या है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स के अपॉइंटमेंट को लेकर के कई केसेस जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में। तब आप बताओ कि जब सेलेक्ट कमेटी में सीजेआई होंगे और फिर भी अगर केस सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया, तो अब क्या सीजेआई अपने लिए हुए डिसीजन को वहाँ पर चेंज करेंगे, या फिर वहाँ पर इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आ जाएगा या कॉन्ट्राडिक्शन नहीं आ जाएगा कि अपॉइंटमेंट करने में भी सीजेआई इन्वॉल्व है और सही या गलत साबित करने में भी सीजेआई इन्वॉल्व है। तो ऐसे में बोले कोई खराबी नहीं है, ये जो कॉलेजियम बनाने की बात की गई है, जो राज्यसभा में बिल इंट्रोड्यूस हुआ है, इसमें कोई खराबी नहीं है। बस ये इंश्योर कर दिया जाए कि जो भी डिसीजन लिया जाएगा ना वो यूनानिमस हो। कहने का मतलब जब तक तीनों मेंबर्स मिलके, सेलेक्ट कमेटी के तीनों मेंबर्स जब तक वो यस नहीं कह देते तब तक आप अपॉइंट नहीं करोगे किसी को। इसका मतलब ये हो गया कि एक भी अगर मना कर रहा है ना तो आप अपॉइंटमेंट नहीं करोगे। इससे क्या होगा कि डिसीजन एकदम परफेक्टली लिया जाएगा और उससे इलेक्शन कमीशन की ऑटोनॉमी मेंटेन रह पाएगी। बट यहाँ पर क्रिटिक्स का ये कहना है कि अगर इस तरीके का सिस्टम ला दिया गया तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो है वो कहीं ना कहीं वीटो आ जाएगी। भाई सीधी बात है, यूनानिमस वर्डिक्ट को अगर आप कंपलसरी कर दोगे तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन मना कर देंगे ना, लीडर ऑफ ऑपोजिशन मना कर देंगे। अगर वो मना कर देंगे तो वीटो हो गया, वीटो हो गया मतलब पूरा डिसीजन ही खत्म हो गया। फिर दो मेंबर कुछ चाह रहे हैं जो गवर्नमेंट के हैं, पीएम और कैबिनेट मिनिस्टर कोई एक, वो अगर मिलकर के डिसाइड कर रहे हैं उसको दो मिनट में ही लीडर ऑफ ऑपोजिशन कैंसिल कर देंगे। बट राइटर इस चीज़ को करेक्ट कर रहे हैं। कैसे?
इनका ये कहना है कि भाई आप अपॉइंटमेंट किस में से करोगे? अपॉइंटमेंट उसी में से तो करोगे ना जो सर्च कमेटी ने पांच नाम दिए हैं। अब उन पांच नामों में से मान लो किसी एक नाम के लिए लीडर ऑफ ऑपोजिशन नो कर दे तो चार नाम तो है ही ना, उसी में से तो नाम पिक करोगे आप। तो बोले इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, यहाँ पर यूनानिमस डिसीजन मेकिंग को हमें प्रमोट करना चाहिए। फिर ये बताया है कि इस बिल में और क्या प्रोविज़न है, ये वाकई में बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाने का तो पूरा प्रोसेस है कि जिसमें आप पार्लियामेंट के थ्रू आप कहोगे कि जिस तरीके से पार्लियामेंट में सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव करने के लिए इम्पीचमेंट मोशन आता है, बोलो वैसे ही आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाते हो। पर जब बात आती है दो जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनके हटाने की, तो बोलो वहाँ पर पार्शियलिटी है, वहाँ पर केवल और केवल क्या देखा जाता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर से उनके बारे में ओपिनियन लिया जाता है और उनको हटा दिया जाता है। तो इसमें क्या हो गया कि आप तीनों में पार्शियलिटी कर रहे हो। तो इस चीज़ को करेक्ट करने के लिए क्या किया जा रहा है, इस बिल में क्या प्रोविज़न है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो या इलेक्शन कमिश्नर हो, कोई भी हो, रिमूवल जो होगा वो सुप्रीम कोर्ट के जज का जिस तरीके से रिमूवल हो सकता है पार्लियामेंट के थ्रू, एग्जैक्टली वैसे ही होगा। बोले ये पिछले 20 सालों से डिमांड चल रही है, ये पूरी होगी। बोला बिल में बहुत बढ़िया प्रोविजन है, तीनों जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको बराबर का पावर मिल जाएगा, फिर फिर डिसीजन जो मेकिंग होगी वो बढ़िया होगी। ठीक है, फिर इसके अलावा ये था कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अगर बात करें तो उनको ये इलेक्शन कमिश्नर्स हैं, इनकी सैलरी और ये जो होती है ना, ये सुप्रीम कोर्ट के जज के इक्वलेंट होती है। ठीक है, पर अभी क्या है इस बिल में बोला डाउनग्रेड कर दी गई वो सैलरीज, तो बोले ये हो सकता है कि इंटेंशनली ना हो, ठीक हो जाएगी पब्लिक रिकमेंडेशन जब जाएगी कि भाई सैलरीज तो इलेक्शन कमिश्नर्स की बराबर होनी चाहिए, वो भी सुप्रीम कोर्ट के जज के इक्वलेंट, राइट, उसी रैंक की। देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो हमारे डेमोक्रेसी का एक बहुत बड़ा सिंबल है जो कि वर्ल्ड ओवर देखा जाता है कि डेमोक्रेसी अगर चले तो इंडिया जैसी चले जहाँ पर 80 करोड़ से ज़्यादा लोग वोटर्स वोट देते हैं और वहाँ पर इलेक्शन सक्सेसफुली कंडक्ट होता है। तो ये एक अपने आप में शाइनिंग स्टार है, तो इसकी ऑटोनॉमी हमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देनी चाहिए, क्रेडिबिलिटी मेंटेन रहनी चाहिए और इसके लिए बोले ये बिल ठीक है। आगे चलते हैं, अगला आर्टिकल है more trust less suspicion. Article लिखा है राघव चंद्रा जी ने। देखो इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने का हर एक इकोनॉमी को अधिकार है और अगर आप वाकई में इकोनॉमी को ग्रोथ कराना चाहते हो तो सबसे पहली चीज़ बिजनेस हाउसेस को कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ जी इंडिया में आकर के पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो नुकसान कम होगा। तो इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए जन विश्वास बिल है वो इंट्रोड्यूस होता है पार्लियामेंट में। मेन टारगेट था कि जो कॉलोनियल माइंडसेट के साथ में जो बिल बने हुए हैं ना कि हाँ जी प्राइवेट सेक्टर के लोग तो केवल और केवल कंट्री को लूटने के लिए आते हैं, बाहर की कंपनियां केवल पैसा लगा करके और इंडिया को गुलाम बनाने के लिए आती है, तो बोला हमारे यहाँ पर फिर इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा। तो ऐसे में जो क्रिमिनल लाइबिलिटी है या पीनल्टी प्रोविजंस हैं, है ना, पीनल प्रोविजंस हैं, जिसमें जेल की बात कर दी, बहुत हैवी फाइन्स की बात कर दी, तो बोलो उनको रिड्यूस करना ज़रूरी है, नहीं तो फिर इन्वेस्टमेंट भी नहीं आएगा, और दूसरा इन्वेस्टमेंट आ गया ना तो वो फिर भागेगा यहाँ से, रुकेगा नहीं। तो ये जन विश्वास बिल जो है वो इसी चीज़ के ऊपर फोकस्ड है, जिसमें आप देखोगे कि बहुत सारे एक्ट्स हैं ना, उनमें पीनल प्रोविजंस को रिड्यूस किया गया है, जैसे marine product export development authority act, farm produce act, rubber act, ठीक है, spice board act, factories act. इससे क्या होगा कि इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ पर अट्रैक्ट होगा। लगभग 183 प्रोविजंस हैं वो हटाए जा रहे हैं, मतलब उनमें डीक्रिमिनलाइजेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट किया गया है लगभग 42 एक्ट्स में, जो कि 19 मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट्स के अंडर में है। कहने का मतलब टारगेट ये है कि सीधी बात है, अगर कोई कंपनी गफला करती है, नो डाउट उसको पनिशमेंट मिलनी चाहिए, पर वो पनिशमेंट मॉनेटरी टर्म्स में दे दो। अगर उन्होंने मॉनेटरी टर्म्स में ही गफले किए हैं तो आप उनको जेल में ले जाकर के टिकाने की बात करते हो तो बोलो वो चीज़ें कहीं ना कहीं डिस्करेज करती है इन्वेस्टमेंट को। तो यही चीज़ कहीं ना कहीं बोला सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा करेक्ट की जा रही है। ये एक पॉजिटिव लाइट है, क्योंकि ज़्यादातर कंपनियां इसी चीज़ को लेकर के डरी रहती हैं कि यार, और वो अपनी बातें डिस्क्लोज भी नहीं करती हैं फिर। अब देखो, एक तो ये होता है कि आप अपने दरवाजे बंद करके काम करो, और एक ये होता है कि दरवाजे खुले रखो पर ये फिल्टर्स आप बन तैयार रखो कि जो गड़बड़ चीज़ें हैं उनको आप हटा सको। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि दरवाजे बंद करने से काम नहीं चलेगा, आप इस तरीके के फिल्टर तैयार करो कि जो भी गड़बड़ काम करने वाली कंपनियां हैं उनको सही समय पर ट्रेस किया जाए और उनको वहीं अगेंस्ट में एक्शन ले लिया जाए। ठीक है, सेबी के द्वारा क्या गाइडलाइंस इशू की हुई है कि कोई भी कंपनी अगर इंडिया में आकर के पैसा इन्वेस्ट करना चाहती है तो उस कंपनी को अपने पूरे डिस्क्लोजर्स पब्लिक डोमेन में डालने पड़ेंगे कि वो कंपनी का क्या स्टेटस है, डिफ़ॉल्ट हो रखी है कि नहीं हो रखी, वो सारी चीज़ें। अब वो जब सेबी की गाइडलाइंस को जब कोई भी कंपनी फॉलो करेगी तो ऐसे में वो कंपनियां डरती हैं कि यार कोई भी चीज़ के बारे में अगर हम पब्लिक डोमेन में लिखेंगे जिसमें हमने गड़बड़ियाँ की हुई है, जो गड़बड़ियाँ ज़्यादा नहीं है, एकदम ग्रेव टाइप सिचुएशन नहीं है, तो भी वो क्या है, डरेंगी अपनी बात को ओपन करने से, और फिर वो कोशिश करेंगी कैसे भी करके इंडिया से पैसा इन्वेस्ट किया हुआ निकाल के ले जाए। और साथ में फिर आपको पता ही है कि जब पीनल प्रोविजंस होते हैं तो केस भी आते हैं। अब कोर्ट्स में ऑलरेडी बहुत सारा बर्डन है तो उसको भी रिड्यूस करना है और इन्वेस्टमेंट हमें अट्रैक्ट करना है ही। तो ऐसी परिस्थितियों में कहीं ना कहीं डीक्रिमिनलाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। पर एक चीज़ ध्यान रखना यहाँ पे, राइटर ये नहीं बोल रहे हैं कि हाँ जी डीक्रिमिनलाइज कर दो तो आए जो वो लूट के चले जाए इंडिया को, मन में आए जैसे काम कर लो, नो, वही फिल्टर वाली बात। ठीक है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट का यहाँ पर नाम ले रहे हैं कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट में जो चरवाहे होते हैं, ग्रेजर्स, जो अपने जानवरों को चराने के लिए लेके जाते हैं, बोला उनके द्वारा अगर कहीं पे लॉ का अगर ब्रेक होता है तो उनके लिए पनिशमेंट प्रोविजन अगर डाउन कर दिए जाए तो जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है उसका प्रमोशन हुआ कि नहीं। फॉरेस्ट राइट एक्ट किसके लिए है? जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, जंगल में रहने वाले लोग हैं, उनके अधिकारों की बात करता है। तो एक जंगल में अगर कोई बंदा अपने जानवरों को चराने ले गया और उसके लिए पनिशमेंट के प्रोविजन आपने डाइल्यूट कर दिए तो उसमें घाटा क्या है? ठीक है। फिर ये बताया जा रहा है कि एक बिल है कॉस्मेटिक्स से related, drug and cosmetic act of 1940, उसमें चेंजेस लाए जा रहे हैं। तो कुछ लोगों का ये कहना है कि कहीं ना कहीं आप क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ करवा दोगे कंपनियों को छूट दे दे करके। तो राइटर एक चीज़ बोल रहे हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ अफेयर्स ने अपनी तरफ से इस बारे में बहुत क्लैरिफिकेशन दे दिया। और सीधी बात है कि ये जो चेंजेस लाए जा रहे हैं ना, डिक्रिमिनलाइज किया जा रहा है बिल्स को, एक्ट्स को, तो वो एक इनेबलिंग प्रोविजन है कि इन्वेस्टमेंट आए, पर इसका मतलब ये नहीं है कि कोई पब्लिक इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज़ करे। तो बोला हम एक बैलेंस बनाने की बात कर रहे हैं, पब्लिक इंटरेस्ट को भी सेव करना है कि कहीं पे जनता के साथ में खिलवाड़ ना हो जाए, है ना। इन्वेस्टमेंट कराने के चक्कर में, कंपनियों को लाने के चक्कर में हमने लोगों के बारे में नहीं सोचा, पर वहीं पर लोगों के बारे में अगर हमने ज़्यादा ही कंजर्वेटिव मैनर में सोच लिया तो इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा, हम इंडस्ट्रियल ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। और ये चीज़ तो आपको भी पता है ना कि बार बार जब इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने की बात आती है तो एक बात बोली जाती है कि लेबर लॉज को और हमारे जितने भी कानून हैं उनको हमें थोड़ा लिबरल बनाना होगा। ठीक है, देखो कानून को टाइट करना तो देखो फिर भी बड़ा आसान है, बट उनको लिबरल बनाना बड़ा मुश्किल होता है। क्यों? टाइट करने के लिए तो आपको क्या चाहिए, एक दो केस उठा लो किसी भी कानून को लेकर के कि भाई यहाँ cosmetics, drugs and cosmetic act के प्रोविजंस के बेसिस पे एक कंपनी ने गफले कर लिए, तो आप क्या बोलोगे, टाइट करो इन कंपनियों को, एकदम खींच के रखो। तो बोलो उसके लिए आप प्रोविजन जल्दी कर दोगे, पर सवाल यह है कि आप कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ को ख़त्म कर दोगे। तो ऐसी परिस्थितियों में डीक्रिमिनलाइजेशन जो है वो एक तरीके से इनिशिएटिव लिया जा रहा है कि इन्वेस्टमेंट आए, बट जो कोई भी इम्प्रॉपर मैनर में गलत तरीके से काम करे उनको पनिशमेंट भी दी जाए, उसके प्रोविजंस भी किए जा रहे हैं। तो एक तरीके से लिबरल रेगुलेटर, वही बात होगी, नियो लिबरलिज्म के सिस्टम में गवर्नमेंट रेगुलेटर की तरह काम करे, ना कि इंस्पेक्टर या फिर लाइसेंस राज का सिस्टम हमारे यहाँ पे चले। हम चाहते हैं कि वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बने, तो भाई इसके लिए तो ये चीज़ें करनी ज़रूरी है। ठीक है जी, डिस्कशन इतना ही है। Thank you very much.